नमस्ते दोस्तों, मैं हूं राजौन और आज के वीडियो में हम ice cream man poem के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर्स को डिस्कस करने वाले हैं। When does the ice cream man come on the street? तो आइसक्रीम मैन रस्तों पे कब आता है? In summer time when everywhere in the city gets blazing hot, that's when the ice cream man comes on the street. तो गर्मियों के मौसम में जब शहर में हर जगह बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तभी आइसक्रीम मैन रास्ते पे आता है। सेकेंड क्वेश्चन है, what are the things that ice cream man comes with? तो आइसक्रीम मैन जब आता है तो क्या लेकर आता है साथ में? The ice cream man comes with a little cart which carries all the ice creams and a round umbrella stays attached with it. तो आइसक्रीम मैन जब आता है तो अपनी एक छोटी सी गाड़ी को लेकर आता है। आपने देखा होगा, you know, दो टायर या फिर तीन टायर वाले होते हैं रिक्शा के स्टाइल में या फिर साइकिल के स्टाइल में, और एक छतरी होती है राउंड जो होता है वो ऊपर लगा होता है गर्मी के लिए, ताकि उससे थोड़ा वो you know धूप से बच सके। थर्ड क्वेश्चन है, who is the poet of the poem ice cream man? तो अगर आपने ये कविता को पढ़ा होगा तो पता होगा, the poet of the poem ice cream man is Rachel Field. Next question है, what is the joyful sight for the poet? यानी कवि के लिए एकदम खुश कर देने वाला दृश्य कौन सा है? To see the ice cream man fill the cones with mounds of brown and white creams like vanilla, chocolate and strawberry is a joyful sight for the poet. तो कवि जब देखते हैं कि आइसक्रीम मैन ने वो कोन्स निकाले हैं और उनमें वो आइसक्रीम्स डाल रहा है, you know vanilla, chocolate flavour, strawberry flavour, ये सब का, जो एकदम you know brown colour के होते हैं और वाइट कलर के भी होते हैं, तो इन्हें देखने में उन्हें बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, बहुत ज़्यादा खुशी होती है। Apart from ice cream, what else did the ice cream man use to sell? तो आइसक्रीम के अलावा आइसक्रीम मैन क्या बेचता था? Apart from ice cream, the ice cream man also used to sell frosty fizz in bottles which were in green, orange, white and pink color. तो आइसक्रीम के अलावा जो आइसक्रीम मैन था वो फिज बॉटल्स, यानी कि वो जो हम you know Pepsi वगैरह खाते हैं ना, एक you know juice की तरह होता है, एग्जैक्टली जूस तो नहीं, कोल्ड ड्रिंक कह सकते हैं, वो सारे you know bottles में भर के वो बेचता था और वो ग्रीन कलर के, ऑरेंज, वाइट या फिर पिंक कलर के होते थे। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, what did the poet compare the ice cream man's cart to and the children's to? यानी कि कवि ने आइसक्रीम मैन का जो गाड़ी था उसके साथ किसका तुलना किया है और बच्चों के साथ किसका तुलना किया है। तो अगर आपने पोएम को पढ़ा होगा तो पता होगा कि बच्चे you know खाने आए थे वहाँ पे आइसक्रीम, तो बच्चों के साथ भी कंपैरिजन किया है। आइए क्या किया है देखते हैं। The poet compared the cart of ice cream man to flower beds of roses and sweet peas and compared the children to honey bees. तो कवि ने आइसक्रीम मैन का जो गाड़ी है उसका तुलना एक बिस्तर से किया है जिसमें बहुत सारे you know गुलाब फूल बिछे हुए हैं और जो you know मीठे मटर होते हैं ना वो भी बिछे हुए हैं, और बच्चों की तुलना की है उन्होंने you know हनी बीज के साथ, यानी कि मधुमक्खियों के साथ। मधुमक्खियाँ जैसे अपने छत्ते के पास होती है ना एकदम घिरी हुई, उसी तरीके से आइसक्रीम मैन के पास घिरे हुए थे सारे बच्चे आइसक्रीम खाने के लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने अरेंज किए थे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, और आपको दूसरे कौन से वीडियोस चाहिए, कौन से नोट्स चाहिए मुझे बताइए। Thank you so much guys.